पटरी पर दोड़ती रेट, जोड़ती है गाउं को शहर से, उपज, उत्पाद और उद्यम को बाजार से, उम्मीदों को उनकी मन्जिल से, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की विजनरी लीडिशिप में, अब रेल जोड़ेगी उनसे, जिन्होंने जोड़ा था पू इश्व की सबसे उची, सरदार वल्लभाई पटेल की प्रतिमा, स्टैच्यो अफ यूनिटी, अपनी अध्भुत बनावट एवं अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त होने के कारण, बन गई है लोकुप्रियट टूरिस्ट देस्टिनेशन, जिससे लगातार बढ़ र साथी सडक मार्क की तुल्ना में लगेगा कम समय, और सफर बनेगा सरल और किपाईथी इस कनेक्टिविटी के लिए भारतिय रेल ने चांदोद से केवडिया तक 32 किलोमेटर की बिछाई है नई ब्रॉड गेज रेल लाइन, साथी धबोई से चांदोद तक 18 किलोमेटर नैरो गेज लाइन को ब्रॉड गेज लाइन में किया है परिवर्द है यही नहीं केवडिया में किया गया है अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस भारत के पहले ग्रीन स्टेशन का निर्मान इस पूरी परियोजना की मन्जूरी मिलते ही तुरंत शुरू किया गया काम लेकिन ये राह नहीं थी आसान भारी वर्षा और गुरोना जैसी महामारी ने रोकनी चाही काम की रफ्तार लेकिन भारतीय रेल के बुलंद होसलों ने हर चुनोती की गिराई दीवाद और लिखी सफलता की नई कहानी इस परियोजना को कम समय में पूरा करके धबोई चांदोद और केबडिया के स्टेशन भवन लोकल थीम पर हैं आधारित साथ ही 80 किलोमेटर के इस पूरे रेल खंड को किया गया है विद्युतिक्रित ताकि परियावरन रहे प्रदूशन रहित प्रतापनगर धबोई खंड में गती को बढ़ा कर किया गया है 110 किलोमेटर प्रतिगंटा इसे 130 किलोमेटर प्रतिगंटा करने की है योजना अब ये पूरा क्षेत्र देश की राजधानी दिल्ली धार्मिक नगरी बारानसी, दक्षिन में चेन्नाई आर्थिक केंद्र मुंबई सहित देश के प्रमुक स्थानों से जुड़ जाएगा जिससे खुलेंगे विकास के नए द्वार रेल से जुड़ जाने से यहां के लोकल व्यवसायर रोजगार को मिलेगा और बढ़ावा और आत्म निर्भर भारत के विजन को मिलेगी मजबूती आज माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं उद्घाटन धभोई चांदोद आमान परिवर्तित ब्रॉडगेज रेल नाइन चांदोद केवडिया नई ब्रॉडगेज रेल नाइन प्रतापनगर केवडिया नव विद्युतिकृत रेल खन धभोई जंक्षन चांदोद तथा केवडिया के नए स्टेशन भवनों का और साथ ही हरी जंडी दिखा कर शुरुवात कर रहे हैं यहां के लिए चलने वाली देश के विभिन स्टेशनों से आठ नई ट्रेन